मथुरा से लापता दीपा की तलाश, परिवार ने लगाई न्याय की गुहार, पुलिस पर उठे सवाल। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं ekhabar, हर खबर पर पैनी नजर। मैं हूं देव शर्मा और आज आपके सामने एक दिल को झकझोर देने वाला मामला लेकर आया हूं, जो किसी के भी दिल में डर और चिंता पैदा कर सकता है। गुमशुदा दीपा की तलाश। मामला है मथुरा के कोसीकलां तहसील के गांव जाब का, जहां से 26 वर्षीय दीपा 23 जून 2024 को अचानक गायब हो गई। उस दिन दीपा पीले और लाल रंग के छापे वाला सूट, काले रंग की सलवार और लाल चुन्नी पहने हुए थी। अब तक उसका कोई सुराग नहीं मिल पाया है। दीपा के पिता श्री वीरन और पूरा परिवार बहुत परेशान है और समाज से मदद की अपील कर रहा है।
मतलब जंगल ना दबा दबा रखने को।
इस बीच पलवल जिले के भिडूकी गांव के उदयवीर की पत्नी दीपा का भी मामला सामने आया है।
वो बाहर का आप दबाना।
दीपा, जो मथुरा की रहने वाली थी, 23 जून को गायब हो गई और उसके बाद से उसका कोई अता पता नहीं है। उदयवीर और उनके परिवार ने पुलिस से शिकायत की, लेकिन पुलिस की निष्क्रियता ने इस परिवार को निराश कर दिया है। परिवार की अपील और पुलिस की लापरवाही। उदयवीर और दीपा के परिवार ने पुलिस से बार बार शिकायत की, लेकिन उन्हें केवल निराशा ही हाथ लगी। 5 जुलाई को एक अज्ञात व्यक्ति ने फोन कर अपमानजनक बातें कहीं और दीपा को भूल जाने की धमकी दी, लेकिन पुलिस ने इस मामले को गंभीरता से नहीं लिया। दोस्तों, सवाल यह है कि पुलिस कब तक इन मामलों को हल्के में लेती रहेगी? एक परिवार अपनी बेटी के बिना किन तकलीफों से गुजर रहा होगा, ये हम सभी सोच सकते हैं। आज इस परिवार की मदद के लिए हमें भी आगे आना होगा। वीरन और उदयवीर की गुहार। दोनों परिवारों ने मीडिया के माध्यम से अपील की है कि दीपा को खोजने में उनकी मदद की जाए। अगर किसी को भी दीपा के बारे में कोई जानकारी मिले तो कृपया तुरंत संपर्क करें। सूचना देने वाले को पाँच हजार रुपये का इनाम भी दिया जाएगा। दोस्तों, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि दीपा का पता जल्द से जल्द लगाया जा सके। जुड़े रहिए ekhabar के साथ, क्योंकि हम लाएंगे आपके लिए सच्ची और निर्भीक खबरें। हर खबर पर पैनी नजर। धन्यवाद। गुमशुदा दीपा की तलाश। मामला है मथुरा के कोसीकलां तहसील के गांव जाब का, जहां से 26 वर्षीय दीपा 23 जून 2024 को अचानक गायब हो गई। उस दिन दीपा पीले और लाल रंग के छापे वाला सूट, काले रंग की सलवार और लाल चुन्नी पहने हुए थी। अब तक उसका कोई सुराग नहीं मिल पाया है। दीपा के पिता श्री वीरन और पूरा परिवार बहुत परेशान है और समाज से मदद की अपील कर रहा है। इस बीच पलवल जिले के भिडूकी गांव के उदयवीर की पत्नी दीपा का भी मामला सामने आया है। दीपा, जो मथुरा की रहने वाली थी, 23 जून को गायब हो गई और उसके बाद से उसका कोई अता पता नहीं है। उदयवीर और उनके परिवार ने पुलिस से शिकायत की, लेकिन पुलिस की निष्क्रियता ने इस परिवार को निराश कर दिया है। परिवार की अपील और पुलिस की लापरवाही। उदयवीर और दीपा के परिवार ने पुलिस से बार बार शिकायत की, लेकिन उन्हें केवल निराशा ही हाथ लगी। 5 जुलाई को एक अज्ञात व्यक्ति ने फोन कर अपमानजनक बातें कहीं और दीपा को भूल जाने की धमकी दी, लेकिन पुलिस ने इस मामले को गंभीरता से नहीं लिया।
दोस्तों, सवाल यह है कि पुलिस कब तक इन मामलों को हल्के में लेती रहेगी? एक परिवार अपनी बेटी के बिना किन तकलीफों से गुजर रहा होगा, ये हम सभी सोच सकते हैं। आज इस परिवार की मदद के लिए हमें भी आगे आना होगा। वीरन और उदयवीर की गुहार। दोनों परिवारों ने मीडिया के माध्यम से अपील की है कि दीपा को खोजने में उनकी मदद की जाए। अगर किसी को भी दीपा के बारे में कोई जानकारी मिले तो कृपया तुरंत संपर्क करें। सूचना देने वाले को पाँच हजार रुपये का इनाम भी दिया जाएगा।